दोस्तों, अगर आप भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं सफ़ेद बालों की वजह से, अगर समय से पहले आपके बाल भी सफ़ेद हो गए हैं तो एक बार आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये रेमेडी हंड्रेड परसेंट यूज़फुल है, मेरे द्वारा यूज़ की गई है। कम उम्र में अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं, यहाँ तक कि अगर बच्चों के भी बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो इस रेमेडी को आप उनके ऊपर भी ट्राई कर सकते हैं। इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आइए हम वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है ऐसे ही वीडियो लाने के लिए। मैंने जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट लिया है दोस्तों, वो लिया है टर्मरिक। आप कोशिश कीजिएगा कि आपको हंड्रेड परसेंट गाढ़ वाली हल्दी मिल जाए, प्योर मिल जाए, या फिर कच्ची हल्दी भी अगर आपको मिलती है तो चलेगा, क्योंकि उसके रिज़ल्ट भी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि बालों में भला हल्दी का क्या काम, तो मैं आपको बता दूँ कि हमारे बालों में बैक्टीरिया पनपने लगते हैं और उसी बैक्टीरिया की वजह से हमारे बाल जो है वो समय से पहले सफ़ेद हो जाते हैं। बालों को काला करने में हल्दी का बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट रोल होता है, क्योंकि ये हमारे बालों में प्रेजेंट सारे बैक्टीरिया को किल कर देती है, साथ ही साथ ये एंटीसेप्टिक भी होती है और बालों को काला करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। दूसरा इंग्रेडिएंट हमने यहाँ पर कैस्ट्रॉल ऑयल मिलाया है। दोस्तों, कैस्ट्रॉल ऑयल के भी अपने फ़ायदे बहुत ज़्यादा है बालों को काला करने में। आप चाहे तो गूगल पर जाकर हल्दी और कैस्ट्रॉल ऑयल दोनों के फ़ायदे बालों को काला करने के लिए पढ़ सकते हैं। इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट होते हैं दोस्तों। तीसरा इंग्रेडिएंट जो मैंने यहाँ पर लिया है दोस्तों, वो लिया है मैंने रोज़ वाटर। अब आप सोच रहे होंगे कि भला रोज़ वाटर हमारे बालों को काला करने में कैसे मदद कर सकता है, तो मैं आपको बता दूं कि रोज़ वाटर मिलाने का यहाँ पर्पज़ बालों को काला करना नहीं है, बल्कि हमारे बालों में प्रेजेंट बैक्टीरिया को साफ़ करने में, या फिर अगर हमारे बालों में बहुत ज़्यादा गंदगी हो गई हो, धूल मिट्टी प्रदूषण हो गया हो, किसी प्रकार के इंसेक्ट हो गए हो, तो उन्हें किल करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। इसलिए हमने यहाँ पर गुलाब जल का यूज़ किया है ताकि सारी गंदगी जो हमारे बालों से सारे बैक्टीरिया सब कुछ बाहर हो जाए। साथ ही साथ हमने जो कैस्ट्रॉल ऑयल और हल्दी मिलाई है वो हमारे बालों को काला करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगी। अब मैंने यहाँ पर जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लिया है वो लिया है लेमन, यानी कि नींबू। नींबू में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है और साथ ही साथ नींबू और रोज़ वाटर दोनों ही हमारे बालों में प्रेजेंट बैक्टीरिया को किल करते हैं और जब वो बैक्टीरिया किल हो जाते हैं तो हमारे बाल सफ़ेद होना बंद हो जाते हैं और अगर समय से पहले अगर हमारे बाल सफ़ेद हो गए हैं तो वो भी काले हो जाते हैं। बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है वीडियो। जिस प्रकार से मैं आपको बताऊंगी आप उसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा, इस बात की तो मैं आपको श्योरिटी दे देती हूँ। जी हाँ बिल्कुल, अगर आपको समय से पहले बाल सफ़ेद हो गए हैं तो, अगर आपकी उम्र हो गई है चालीस पैंतालीस के समथिंग भी, तो आप ये रेमेडी ट्राई मत कीजिएगा, क्योंकि उम्र के साथ कुछ चीज़ों का होना स्वाभाविक होता है। अब आपको बता दूं कि इसे आपको यूज़ कैसे करना है। आपके जितने बाल हो उतनी ज़्यादा क्वांटिटी में आप इसे बनाएं और किसी ब्रश की हेल्प से अपने बालों की स्कैल्प से लेकर बालों के एंड सिरे तक आपको इस लोशन को लगा लेना है। लोशन लगाने के बाद आपको अपने बालों में लगातार कंघी करना है, जिससे क्या होता है कोई भी बाल छूट नहीं जाता है, सारे बालों में ये इजीली लग जाता है। दो घंटे बाद आप इसे माइल्ड शैम्पू से बालों को वॉश कर लीजिएगा। हफ्ते में दो से तीन बार इस रेमेडी का उपयोग कीजिएगा।